नारज जी और आगे बढ़ते चले गए तो कलकल निनादरी माता यमुना नदी के किनारे एक देवी बैटी बैटी रो रही हैं नारज जी ने देखा क्यों रो रही हैं उनके पास में दो बुजुर्ग बूढे लेटे हैं बुजुर्ग बिलकुल उनके बाल सरही की तरह सपेद हो गए और वो माता भक्ती की गोद में सर रखे हुए लेटे हैं नारज जी ने देखा कि ये देवी रो क्यों रही हैं बिलक रही हैं ब्रंदावन की भूमी पर हजारो देवियां कोई पंका कर रही हैं अब समय नहीं रहेगा हमेशा के लिए ठीक हो जाएंगे आपके पुत्र नारज जी गए हाँ जोड करके पूछा हे माता कथम रोदश आप क्यों रो रही हो तब वो देवी कहने लगी महत्मा परम ज्यानी संत नारज आप तो बास्तम में संत हैं संत हर्दे नबनीत शमाना आपने मेरा दुख देखा और मुझसे पूछा मैं बताओं कौन हूँ हाँ बताईए समझा करके बोली वो देवी कि मैं भगती नाथ कहाती हूँ अव अपना परिचय बतलाती मैं भगती नाथ कहाती हूँ अपना परिचय बतलाती हूँ मैं भगती नाथ कहाती हूँ अपना परिचय बतलाती हूँ चली कहाती हूँ कर दोर रसा व ते घंथरा रमने स만र कर दो दो लगतीर करा स्बीपी आफ कर दो कि दो पर्गडर वियुड नवे extraड़ सで ब सुन आट खारे कर दो By J. के लुइम नव辞डर搬 आप कर दो रूंब फंॉ ये नारद दिशी मैं भक्ती मात कहाती हूँ अपना परचे बतलाती हूँ है ज्ञान बैराग ये पुत्र मेरे इनकारण दुख उठाती हूँ ध्यान दे ना इनकारण दुख उठाती हूँ सत्युग दौपर त्रेता में मेरे बेटा नहीं थे आपे में और जैसे ही आयो कल्युग नारद बेटा गिरे बुढ़ापी में मेरे पुत्र बुजुर्ग हो गए बूड़े हो गए और मैं जबान हूँ और यही बात मुझे रुला रही है इसी बात की मेरे हिर्दे में सांती नहीं आ रही क्यों कि नारद ये बात है लज्जा की जै हो अमरने की खास निसा नारद ये बात है लज्जा की मरने की खास मिसा निर है के खनब रखाई तुणा रोगयों मैया मगदिकर जबाए बैया जी द्यान देना नारद ये बात है लज्जा की मरने की खास निसानी है और बेटन पर आए बुढ़ापों गए हो मैया पर इधर जबानी नारद जी ये मेरे पुत्र बुजरुक हो गए है भक्ती मैं हूँ मैं जबान हूँ अच्छा भक्ती जबान है कलीग में Vallon क्योंकि भक्ति खूब होई रही है उसकी कदर है भक्ती खूब होई रही है खूब गली-गली में कताए भागबत राम कता गली-गली में महाराज चर्चा होई रही है लेकिन महाराज ध्यान देना चर्चा कैसी हो रही है जादा ज्यान भरी का था सुनाने लग जाओ तो दुईचारे बड़े बुजुर्ग रुकएंगे बाकि सब धीरे धीरे पलायन हो जाएंगे तो चले जाएंगे अपने अपने घर तो भाई ज्यान की चर्चा नहीं हो रही है भक्ती की चर्चा होए रही है तो भक्ती जबान ज्यान ज्यान को कोई सुनना नहीं पसंद करता अधिक इसलिए महाराज ज्यान के ग्राहक कम होते है और जिसके ग्राहक कम होते है बाचीज सस्ते में बेचनी पढ़ती है यह तो सबको मालू होगा जिसके ग्रहक नहीं वो चीज सस्ते में बेचनी पढ़ेगी नहीं तो बैठे रहो और ध्यान रखना जब ज्यान किसी को पसंद नहीं आएगा ज्यान किसी को चहिए नहीं है तो बैराग की क्या खाखाएगा वाई बैराग भी नहीं आएगा क्योंकि ज्ञान के बाद बैराग आता है जब वेक्ति आत्म ज्ञानी हो जाता है फिर वो संसार को एक तुछ सपना समझता है तब उसे ब्रह्म ज्ञान होक करके प्रमात्मा की प्राप्ति होती है मोह माया में नहीं पढ़ता और नहीं तो अज्यानी विक्ति मोह निसा जगसो बनहारा देख हैं सपन अनेक प्रकारा अनेक प्रकार के सपने देखता रहता है सुबह होता है फिर काम पे लग जाता है साम को फिर मारा थारा थका सो जाता है और यही करम चलता रहता है आये थे हरिभजन को ओटन लगे कपास जिस कार्ण से मनुस दे पाई थी वो तो करम ही नहीं कर पाए सारा जीबन निकल गया फिर पचता है हो तका जब चिडियां चुंगई फिर नहीं समझ में आएगा कैसे समालोगे अपने आपको तुम मेरे भगबत प्रेमियो नारद जीने का चिंता मत करो हम तुमारे पुत्रों का रोग दूर कर दूँगा ग्यान और बैराग को जगाने लगे नारद जगाने लगे उनके कानों में बेद मंत्र कहने लगे उठो नारद कहते हैं उठो बैराग सुनिए बेद पुराण सास्त्र बड़ी बड़ी महाराज बेद इस्मृतियां कहीं गई और बड़े बड़े महाराज प्रबचन नारध जी ने कहे हैं तो जब तक प्रबचन होता तब तक ज्यान और वैराग ठीक ठाक हो जाते खो महाराज हसने लगते उनका रोग दूर हो जाता प्रसंद चित हो जाते और जैसे ही प्रभचन होता बंद और नारज जी अपना बीणा लेते चल्ले लगते वो फिर से महाराज बही सिती में हो जाते अच्छा ये हमस्ता होती रहती है जैसे जब कोई कथा बाचक कोई परम ज्यानी किसी सादू संत महतमा का जब कोई प्रभचन सुनता है तो उसके अंदर ज्यान जग जाता है जग जाता है ना बैराग ज्याने लगता है बैराग ज्याने लगता है और जहां महाराज भागवत समापन भई, पंडी जी ने हवन करो, भंडाराबो, खाई परसाद, सब लोग अपने अपने घर रहेगे, पंडी जी की विदा होई गई, आरे कहां लेगे, लावो यार, बनावो खाई, पंडी जी तो बताई गे वे ना कही हो, लेकिन बे तो चल गए हो, लावो तासिक पता खेले, यह क्या है, फिर वही बीमारी लग गई, जब तक कथा होती रही तब तक तो तुम सुद्रे रहे, और जब कथा बंद, पंडी जी चले गए, फेरी वही बात, हमने अपना जहां, जैसे यह अपना तयार किया घर जाने को, लोग कहने लगे बस आओ, भई आप तो पंडी जी जा रहे, तो यही नारज जी के साथ हो रहा है, नारज जी कथा सुनाते हैं, तब तक ज्यान भक्ति, बैराग प्रसंद, और जहां कथा वागबत बंद, नारज जी के सोचते हैं कि यह कैसी बीमारी, यह तो दूरी नहीं हो रही है, हे प्रभू मेरी मदद करो, मैं इनको कैसी ठीक बस्ता में कैसे लाओं, तब महाराज आकास वाड़ी हुई हे नारज, तुम सतकर्म करो, नारज जी ने का सतकर्म का अर्थ क्या होता है, तो का कि तुम्हे कोई बिरला सं तो महतमा बताएगा, अब नारज जी सतकर्म का अर्थ जानने के लिए, भीना लेकर के जब चले हैं, तो बीच मारग में जितने भी आसरम पड़ते हैं, उन मारग के आसरमों में जा जा करके देवरिशी नारज मस्तक जुका करके प्रणाम करते हैं, और पूछते हैं, हे पर आप तो संत कहे लिजिए, जो देवताओं में भी अबादगती से चले जाते हैं, और देत्यों में भी उनका सम्मान, ऐसे हैं देवरिशी नारद, और नारद रिशी की इतनी उची पदवी जो ब्रह्मा के पुत्र हैं, और ऐसा संत, और मृत लोग के संतों से ये अईसा होता है कि नहीं, जैसे कोई डिगरी प्राप्त, डाक्टर आ जाए, तो जोला चाप बाले पता लग जाए, कि डाक्टर साहब आया है कोई बहुत बड़े, तो महराज पीछे बाली खिड़किया से ताला लगा एक निकल जाए और भले बे डिगरी प्राप्त जो डा अगर दोके से भी किसी को लग जाए इंजक्सन और उसकी मृत्त हो जातो उस पर कोई कारवाई नहीं कर सकते क्योंकि उसमें डिगरी है, और जिसके पास डिगरी नहीं है, डाक्टर तो कितना भी बड़ा मुचा हो, परन्तु वो है तो नाकाम्याब सरकार की दर्ष्टी से इसलिए नारद जी तुम तो वड़े काम्याब संत हो, हम आपके प्रसन का जबाद नहीं दे सकते, नारद जी सोचन लगे तुम लोग नहीं दे सकते, तो ब्रह्मा जी मेरे जो पिता स्रीयें बो तो दे सकते हैं, उनी के बाद जा रहे हैं, अब देवर्शी नारदें बिर ना लिया, और तीर्थों का भरमण करते हुए, बद्री नारण धाम पहुँचे, बहां सनक, सनंदन, सनातन, सनत कुमार, ये मारा चार रिसी कुमार बैठे थे, भजन कर रहे थे, हरी शरणम, हरी शरणम का जाप कर रहे थे, संत नारद को देखा, और बोले नारद, आप त करके तो लोगों के अंदर की उदासी चली जाती ही, लेकिन आप स्वयम उदास हो, क्यों? संत कभी अपने लिए चिंतित नहीं होता, क्या कोई संसार में घटना घट रही है, तब नारद जी ने शारा खेल बताया कि मैं ब्रंदा बन से आ रहा हूं, और मैं देखे आया हू दुनिया में सभी हतास निरास उदास है, कैसे? प्रुष्पक्या में ग्रुष्पक्या नारा खेलसे जडिया लिए उदास है कोई तन दुखी कोई मन दुखी कोई धन भीन रहते उदास और थोड़े थोड़े सब दुखी सुखी राम के दास जो है राम के दास वो नहीं होते उदास किकी वो रहते परमात्मा के हमेशा पास नहीं वो होते जगत से कभी निरास इसलिए सारी आसा छोड़ करके एक सीह लगा लो अपनी हास मेरे भगबत प्रेमियों नारज जी की बाते सुनकर के संट कुमार कहने लगे तुमारे अंदर जो चिंता है ना संट कुमार कहते हैं कि वो सारी चिंता में दूर कर दूँगा भक्ती माता से कहो कि अपने ज्ञान बैराग पुत्रों को लेकर के हरिद द्वार में वहाँ पर एक हम स्रीमत भागबत की पवित्र पावन कथा कहेंगे और यदि भक्ती माता ने ग्यान बैराग को वो कथा सुना दी तो समझ लो उनका कल्याड हो जाएगा नारज जी ने कहा महराज कैसी बात करते हो मैंने उनको बेद सुनाया गीता पाटर मुहर्मू कई बार मैंने गीता का उनको पाट कराया बेदों का समझ पान कराया सास्त्रों का अध्यन कराया लकिन आप कहते हो एक भागबत महाँ पुराण सुनकर के उनका कल्याड हो जाएगा नहीं लगता मुझे अरे भाई भागब तुम्हें कुछ अलग से तो नहीं है, बेदों को जो मैंने सुना दिया, तब भागबत क्या चीज है, तब सनत कुमार कहने लगे, नारद, तुम बड़ी भूल कर रहे हो, ये बेद जो है न, ये मूल है, मूल माने, जड, ये मजबूत जड है, तो बेद रूपी कल्प का पका हुआ फल ही है, श्रीमद भागबत का था, ध्यान अकना भाई हो, बेद रूपी कल्प ब्रच का पका हुआ है, श्रीमद भागबत का था का जो रूप है, वो फल है, आप ये बानो, अब जैसे किसी पेड का यदि तुम्हें स्वाद पता करना हो, तो उसका एक फल आप खा लीजिए, अब आप जितने भी देखोगे फल, बस इसी स्वाद के होंगे, अच्छा आम का फल इतना स्वादिष्ट होता है, आनन्द आ जाता है, लोग आम फलों का राजा मानते है, अच्छा आम का फल खा करके बड़ा आनन्द की प्रापती होती है, लेकिन आम क तो फल खाई कि कोई जाकाई कि यह भहिया, जब आम फले हैं तो मिट हुए, तो जिस पेल नम जो लगो हुए कि जड़े कि इतनी मिठी हुए, तो जड़ जाएक जाएक चबाएक देखियो, जड़ में वो स्वाद नहीं मिलेगा, जो आम के फल में मिलेगा, और वो स्वाद तो इसलिए जो भी भरा है वो सब जड़ से ही गया है फल में और जो फल में स्वाद है वो पत्त नमना है वो तना में आ है तो भाईया जरा ध्यान से सुनना ये भागवत जो है न ये बेद का बेद रूपी कल्प ब्रच का पका हुआ फल है जिसके पात जीवन में अधिक समय ना हो तो भगवान की पवित्र पावन स्रीमत भागवत का पवित्र पाट सुन ले साथ दिन कथा सुन ले तो कल्यूग में सबसे बड़ी सरल साधना ये ही है बिन हरी क्रपा मिलत नहीं संता और राम कथा या भागवत ऐसे हो नहीं सकती बड़े बड़े पैसा बाले पड़े हैं लेकिन कभी भागवत राम चर्चा धर्म चर्चा ये भजन पूजन नहीं करवाते क्योंकि उन पर क्रपा नहीं है